ये D I Y body polishing cream आपकी बॉडी के सारी टैन डर्ट पॉल्यूशन को हटा देगी, बहुत ही आसानी से बन जाएगी और आप इसे एक बार बनाएँगे तो आपको दोबारा से बनाने का मन ज़रूर करेगा। Hello friends, welcome back to my YouTube channel trust me girls. आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए जो भी वीडियो लेके आती हूँ बहुत ही सोच समझ के लेके आती हूँ, क्या आपकी स्किन में सूट करेगा क्या नहीं करेगा। तो मैं कुछ भी ऐसे नहीं लेके आ जाती हूँ। तो यदि आपको मेरी वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। आज का जो टॉपिक है वो है body polishing cream. इसे कैसे अपन घर में बना सकते हैं, इसके लिए मैंने कुछ इंग्रेडिएंट लिए हैं। एक बार के यूज़ के लिए मैंने urad dal एक चम्मच, एक चम्मच masur dal, थोड़ी सी मेथी और थोड़ी सी राई दाने लिए हैं। इन्हें वॉश करके रात भर सोख होने के लिए रख दिया है। दूसरे दिन इसे मिक्सर में मैंने पीस लिया है और पीसने के बाद इसमें ऐड किया है कच्चा दूध और एक पूरा bread. bread की जो साइड के जो ये ब्राउन लेयर होती है उसे हटा देना है, खाली इसका बीच का पार्ट लेना है। इसे भी तोड़ के मिक्सर जार में डाल देना है और सबको मिक्स कर देना है। मिक्स करने के पहले जो दाल का, ये जो दाल का हमने फुलाई थी उसका जो पानी है उसे पूरा अलग कर देना। उसकी जगह हमें कच्चा दूध ऐड करना है। इस रेमेडी का जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है masur dal. masur dal में एंटी एजिंग गुण बहुत अच्छे से पाए जाते हैं। ये फेस की जो यंगर लुकिंग दिखने में मदद करता है, झुर्रियों को हटाता है, टैन हटाता है। तो आपको इसे हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाना ही चाहिए। लेकिन आप डेली masur dal का पैक लगाएंगे, उसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड नहीं करेंगे तो इससे आपकी स्किन कभी-कभी हार्म भी हो जाती है। तो इसके साथ आपको दो तीन इंग्रेडिएंट ऐड करने पड़ेंगे। सारे इंग्रेडिएंट के अच्छे अच्छे यूज़ हैं, जैसे कि urad dal स्किन वाइटनिंग का बहुत अच्छे से काम करती है, एंटीबैक्टीरियल है, suntan को हटाती है, फेस के पिंपल्स को रिमूव करती है। तो आपको urad dal भी इस क्रीम में लेना ही है। इसमें जो methi Dana ऐड किया है ना, वो बहुत ज़्यादा स्किन को आपके ग्लास जैसा साइन बना देगा, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एजिंग गुण पाए जाते हैं। लास्ट में राई पूरी तरह से ऑप्शनल है, यदि आप राई लेना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। राई से फेस में थोड़ा ग्लो आता है इसलिए मैंने लिया है, आप उसे पूरी तरीके से इग्नोर कर सकते हैं यदि आपको नहीं पसंद है तो। कच्चा दूध फेस क्लिनजिंग का बहुत अच्छे से काम करता है, तो इसे बिल्कुल स्किप ना करें। इसका कोई सब्स्टिट्यूट भी आप नहीं ले सकते, इसके साथ आपको कच्चा दूध लेना ही है, उसी से ये पैक कंप्लीट होगा। तो आप उसकी जगह कुछ और बिल्कुल ना लें। और bread जो है आपके पैक को और थिक करेगा, कंसिस्टेंसी अच्छी देगा। तो एक मीडियम साइज़ bread काफ़ी होगा, उसके एजेस निकाल के आपको इस पैक में डालना है और एक अच्छा सा प्यारा सा पैक निकल के आएगा, जो ये बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर में पैक निकलेगा। आप जब इसे अपने ऊपर लगाएंगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा, इतना अच्छा पैक ये बन के निकलेगा।
इस body polishing cream को लगाने से आपकी बॉडी का सबसे पहले टैन हट जाएगा, बॉडी ब्राइट हो जाएगी, स्किन लाइट हो जाएगी और भी धीमे धीमे बॉडी में जितने भी डर्ट पॉल्यूशन है ना, उसे भी ये बहुत अच्छे से क्लीन कर देगा। जो दाग धब्बे हैं, uneven skin tone है, उसे भी एक सा करेगा। आप इसे बस एक हफ़्ते पहले से लगाना स्टार्ट कर दें, आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिल जाएँगे। पहला रिज़ल्ट ही आपको बहुत औसम मिलेगा। आप इसे कंटिन्यू लगाएँगे तो आपको अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। हाँ, इसके जो इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी है उसे आप ध्यान में रखते हुए बना। urad dal और masur dal की जो क्वांटिटी ना इक्वल रखें, क्योंकि कभी-कभी masur dal की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी या फिर urad dal आप स्किप कर देंगे तो आपकी स्किन में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, इचिंग हो सकती है, रैश हो सकते हैं। इसलिए दोनों की क्वांटिटी दोनों एक दूसरे को पूर, पूरा करेंगे तो आप दोनों की क्वांटिटी इक्वल रखें। पैक लगभग बन के पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब आपको इसमें एक लास्ट इंग्रेडिएंट ऐड करना है, मुलेठी। मुलेठी आपके फेस का जो रूखापन है उसे कम करता है, फेस के जो छोटे-छोटे हेयर्स हैं उन्हें ख़त्म करता है, उन्हें जड़ से हटाता है, दाग धब्बों का इलाज करता है, आपका जो फेस है हाइड्रेट करता है, कलर निखारता है। तो ये बहुत सारे काम करता है। तो बहुत पावरफुल इंग्रेडिएंट है, इसे बिल्कुल स्किप ना करें। वैसे तो इस क्रीम में जितने भी इंग्रेडिएंट है ना, आपको कुछ भी स्किप नहीं करना, बस आप एक जो मस्टर्ड सीड है उसे स्किप कर सकते हैं, बाकी इसमें से आपको कुछ भी स्किप नहीं करना, क्योंकि आप कुछ भी एक चीज़ स्किप करेंगे आपको पूरा फ़ायदा नहीं मिलेगा। सारे इंग्रेडिएंट बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएँगे, तो आपको ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और एक जो क्रीम है आप एक बार अपनी बॉडी में लगाएँगे, आपको लगाना कैसे है, यदि आप इसे डेली नहीं लगा सकते तो आप इसे हफ्ते में तीन बार या फिर दो बार लगा सकते हैं। नहाने के पहले आप इसे लगा लें पंद्रह से बीस मिनट के लिए, उसके बाद अच्छे से बॉडी को वॉश कर लें। नहाने के बाद अच्छा सा मॉइस्चराइज़र या फिर नारियल तेल, कैस्टर ऑयल, आप ऐसी चीज़ लगाएँ जो कि आपकी जो मॉइस्चर है बॉडी की बना के रखें। तो जल्दी से आप भी इस क्रीम को घर में बनाइए और पार्लर के खर्चे से बचिए। और यदि मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब।